वैसे आपको ठीक होने के लिए अच्छे से आराम करने की ज़रूरत है, इसलिए चलिए आपकी अन्य स्टडी क्लास को थोड़ी देर के लिए रोक दिया जाए। और वो ऐसा कहते हुए पीछे मुड़ती है तो यान वहाँ से जा चुका रहता है, बस एक शंख छोड़ गया होता है वो अपने पीछे, वो उसको उठा लेती है और कह रही होती है ये कितना ब्यूटीफुल है। और फिर इसके बाद हमें यान के महल का सीन दिखाया जाता है और फिर साथ ही थॉमस की गाड़ी का सीन दिखाया जाता है। थॉमस उसके महल के सामने आ जाता है और गाड़ी रोककर गाड़ी से जैसे उतरता है उसे अपने सामने एडमिनिस्ट्रेटर नजर आ जाता है, तो वो जल्दी जल्दी चलना शुरू कर देता है और उसके पास पहुंच जाता है। वो पूछता है तो क्या तुम बाहर जा रहे हो? थॉमस कहता है डेट्स रेड, आज घर पूरा खाली हो जाएगा। और वो हंसते हुए कहता है कितने शर्म की बात है, तुमको इसको पाने के लिए बहुत ज्यादा कड़ी मेहनत करनी पड़ी थी, आखिर कोई पर्सन एक पल में इतना कैसे बदल सकता है? थॉमस कहता है तुम ही हो जो कि लॉर्ड के जूते चाट रहे हो, तुमने अपने गलत कामों का उसके सामने पत्थर चाप करने का नाटक जो कर लिया है। और नोवास कहता है ये लॉर्ड की वफादार प्रजा की ड्यूटी होती है, जब उन्होंने कुछ गलत किया हो तो वो उसे एक्सेप्ट कर लें। देखो थॉमस, क्या तुम जानते हो कि मेरे और तुम्हारे बीच फंडामेंटल डिफरेंस क्या है? थॉमस कहता है तो बताओ। वो कहता है मैं नाइट के एक परिवार से आता हूँ जो कि सदियों से एल्बोरोन परिवार के प्रति समर्पित है और तुम नहीं। थॉमस कहता है आखिर इसके क्या ही इंपॉर्टेंस रह जाती है जब एल्बोरोन के नाइट्स ने पहले ही अपने पद त्याग दिए हैं। वो कहता है यही कारण है कि ब्लड लाइन इंपॉर्टेंट होती है, हमारे परिवार वालों ने इस भूमि के लिए और लॉर्ड के लिए काफी कुछ समर्पण करा है। और थॉमस कहता है आखिर तुम ऐसा कैसे कह सकते हो, क्या तुम वही पर्सन नहीं हो जो कि इतने सालों से मेरे द्वारा दिया गया पैसा खा रहा था और लॉर्ड के प्रति भी इंडिफरेंट हो गया था। और वो कहता है मैं भी तो एक इंसान ही हूँ यार, और लॉर्ड के बीमार पड़ने की वजह से मैं नाखुश था, लेकिन अब लॉर्ड पूरी तरह से बदल गए हैं और मैं तो बस सिचुएशन के हिसाब से खुद को डाल रहा हूँ, और क्या ये एक लॉजिकल चीज़ नहीं है? थॉमस कहता है तुम तो अपॉर्चुनिटी के पीछे भागने वाले सुअर हो, कम से कम मैं अपने विश्वास में दृढ़ तो हूँ। यह सुनते से ही वो कहता है मैंने सोचा था कि लॉर्ड ने तुमको इतना पीट दिया था ताकि तुम्हें कुछ समझ में आ जाए, लेकिन लगता है कि वो सब बेकार ही रहा। यह सुनते से वो नाराज़ हो जाता है और कह रहा होता है कि तुम फिर से वो बात क्यों उठा रहे हो। और फिर वो ऐसी बातें करते करते लॉर्ड के कमरे तक पहुंच जाते हैं और रोंडो कहता है माय लॉर्ड अंदर सेट तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। और फिर वो दोनों कमरे के अंदर आ जाते हैं और उसको ग्रीट करते हैं, कह रहे होते हैं आपको अच्छी नींद आई ना? यान कहता है जब मैंने तुमको बुलाया था तो मेरे को लग रहा था कि तुम काफ़ी जल्दी आ जाओगे, लेकिन तुम दोनों को इतना टाइम क्यों लग गया अब जबकि तुम लोग कासल के पास ही हो। फिर भी वो कहते हैं हम माफ़ी चाहते हैं माय लॉर्ड। और वो कहता है मैंने तुम दोनों को यहाँ पर बुलाया उसका एक रीज़न है और वो ये है, ये वाला village, the landed village, the slave trader Chrome और उसके साथियों ने कल रात इस विलेज के ऊपर रेड मारी थी। ये सुनते ही वो दोनों शॉक हो जाते हैं। वो कहता है, यान कहता है लेकिन थैंकफुली क्रोम को पकड़ लिया गया है और उसके सारे साथियों को मार डाला गया है, लेकिन उन लोगों ने वहाँ पर बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था और उस विलेज में जितना डैमेज हुआ है उसको वैल्यूएशन करने के बाद मैं उन तरीकों के ऊपर विचार करना चाहूँगा जिससे हम उनको सपोर्ट कर सकें। थॉमस उससे पूछता है लेकिन आपको ये कैसे पता चला? यान कहता है कि तुम मेरे ऊपर डाउट कर रहे हो। और वो कहता है नहीं माय लॉर्ड मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा, बात बस इतनी है कि ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मामला है इसलिए मैं इसके डिटेल्स के बारे में सोच रहा था। और वो बताता है मेरे को लंदन के बारे में यह खबर अपने शेडो से मिली थी जो कि मेरे कमांड के अंडर मूव करता है और उसी ने ही क्रोम को पकड़ा था और उसके साथियों को डिस्पोज करा था। ये सुनते से थॉमस कह रहा होता है क्या इसका एक शेडो सोच रहा होता है मनी मन में, और वो सारे लोग लॉर्ड के कंट्रोल के अंडर हैं और बस इतना ही नहीं वो इतना ज़्यादा पावरफुल है कि अकेले ही स्लेव ट्रेडर के एक पूरे ग्रुप का सफाया कर सकते हैं। यान कहता है साउथर्न टेरिटरी से सेमेस्टर टाइम पर आ गया है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम तैयारी शुरू कर दो। वो कहते हैं यस माय लॉर्ड. थॉमन लंदन के तट पर एक जहाज़ है जो गुलाम व्यापारी और उसके आदमियों का था। मैं चाहता हूँ कि तुम उस जहाज़ को बेच दो और गाँव को फिर से बनाने में हेल्प करो और जितना हाई प्राइस हो सके उस जहाज़ को उतने ही हाई प्राइस पर बेचने की कोशिश करना। वो कहता है यस my Lord. और यान कहता है मुझे विश्वास है कि कोई भी पर्सन तुमसे पैसे हड़पने की कोशिश नहीं करेगा, क्या मैं सही कह रहा हूँ?
और
ये सुनते से वो थोड़ा शौक हो जाता है और कह रहा होता है ऑफकोर्स my Lord.
यान
कहता है तुम दोनों ध्यान से सुनो, यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा श्रम की बात है कि वो गुलाम व्यापारी हमारे गाँव में घुसकर उसको पूरा चला डाला और ये उन डाकुओं जैसे ही हैं, वो हमारी ज़मीन को कुछ नहीं समझते और ऐसी चीज़ें होती ही रहती हैं।
और
हमें अपने मिलिट्री पावर को बढ़ाना होगा, कम से कम एक हज़ार सैनिकों तक बढ़ाना होगा। थॉमस कहता है लेकिन माय लॉर्ड इसके कोस्ट वो डंडी इन पर मारता है और कहता है साइलेंस। मेरे फादर ने कर्जे से निपटने के लिए सेना की संख्या कम कर दी थी क्योंकि उस समय वो ऐसा कर पाए थे, लेकिन अब हालात अलग है, डाकू इधर उधर से आ रहे हैं और गुलाम व्यापारी भी घुसे आ रहे हैं।
ले
और इसके अलावा हम ये भी नहीं जानते कि राजा के उत्तराधिकारी की वजह से कोई समस्या उत्पन्न हो गई या नहीं और कब होगी अगर होगी भी तो। और हमारे सैनिकों को बढ़ाने में जो कॉस्ट आ रही है उसका पेमेंट तुम उस धन से करोगे जो कि तुमको मेरे को चुकाना था, ठीक है थॉमस, तुरंत तैयारी करना शुरू कर दो। वो कहता है यस माय लॉर्ड. और नियोस, हमने जो बीस हजार सोने के सिक्के लेबुलोन को देने का प्लान बनाया था उसे रोक दो, उसे कुछ भी मत देना। हमारे पास पहले से धन की कमी है और उन पैथेटिक बास्टर्ड से कोई भी फेवर लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। वो कहता है लेकिन माय लॉर्ड इससे लेबुलोन को हमारी जमीन के ऊपर अटैक करने का एक मौका मिल जाएगा।
यान
कहता है पूरा देश सिंहासन के उत्तराधिकारी को लेकर अफरा तफरी में है, क्या तुमको लगता है कि इस बीच वो हमारे ऊपर एनर्जी को बर्बाद करेंगे?
और
और अगर मैं लेबुलोन का लॉर्ड होता तो मैं सामने मौजूद समस्याओं पर ज़्यादा ध्यान देता, ज़्यादा फोकस करता, किसी और बात की चिंता नहीं करता।
नो
नोवास कहते हैं हाँ ऐसे भी उम्मीद कर सकते हैं माय लॉर्ड, अगर आपकी ये इच्छा है तो ये से मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा, लेकिन फिर भी फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम ना हो उसको रोकने के लिए हमें लेबुलोन के लॉर्ड को ये तो बताने होगा एकदम क्लियर तरीके से कि हमारे सैनिकों ने उनके टेरिटरी में घुसने की कोशिश क्यों करी। यान कहता है मैं तुम्हें ऐसा करने से नहीं रोकूंगा, तुमको जैसा सही लगे वैसा करो। जब गार्ड का कैप्टन वापस आ जाएगा तो हम सैनिकों को बढ़ाने के बारे में डिस्कशन करेंगे, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। और फिर इसके बाद हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है, जो गार्ड का कैप्टन है वो अपनी सेना के साथ वापस आ रहा होता है महल में और बोल रहा होता है सैनिकों को तितर बितर कर दो, उन्हें आजाद कौमी में रहने के लिए अनुमति दे दो। वो बोलती है समझ गई। और रोंडो भी आकर उसका वेलकम करता है। वो कहता है मेरी अब्सेंस में तुमने यहाँ पर जो हार्डवर्क करा उसके लिए तुम्हारा शुक्रिया रोंडो। और वैसे लॉर्ड कहाँ पर है? और रोंडो कहता है वो बेसमेंट के ट्रेनिंग ग्राउंड में है सर। वो कहता है क्या बेसमेंट के ट्रेनिंग ग्राउंड में? वो बोलता है लॉर्ड काफ़ी बदल गए हैं, इसलिए उनको देखकर ज़्यादा सरप्राइज मत हो जाइएगा। यह सुनते से ही वो थोड़ा हैरान और कंफ्यूज हो जाता है। और फिर इसके बाद हमें यान का सीन दिखाया जाता है जो कि अपने तलवारबाजी के प्रैक्टिस करे जा रहा होता है। वो स्पीड आ जाती है और बोलती है तुम्हारी फोर्स अब और भी ज़्यादा स्टेबल हो गई है, बहुत बढ़िया।
कि तभी उसे पीछे से कुछ आवाज़ आती है और जब वो पीछे देखता है तो कैप्टन का गार्ड दरवाज़ा खोलकर आ रहा होता है और चलते हुए उसी की तरफ ही आ रहा होता है। स्पिरिट कहती है ज़रा संभल कर, जेलिन डेफ और ये वही आदमी है जिसने तुम्हारे फादर को असैसिनेट करा था। जेलिन चलते हुए आ रहा होता है और यान भी तलवार को कस के पकड़ कर तैयार हो जाता है। वो उसके सामने आकर खड़ा हो जाता है और फिर दूसरे सेकंड वो उसके सामने घुटने टेक देता है और उसको ग्रेट करता है। तो ये देखने के बाद यान चैन के सांस लेता है और कह रहा होता है वेल डन, मैं तुम्हारे इंतजार कर रहा था। कैप्टन कहता है मैं मिशन के दौरान लेबुलोन की ज़मीन पर चला गया था और मैं अपने इस अपराध के लिए कोई भी सज़ा पाने को स्वीकार करूंगा। यान कहता है मैंने सुना है कि क्या हुआ था, तुम्हें तो रिवॉर्ड दिया जाना चाहिए ना कि पनिशमेंट। यान उसकी तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहता है प्लीज़ खड़े हो जाओ, तुमको पता नहीं है कि तुम इस ज़मीन को प्रोटेक्ट करके हमको कितने स्ट्रेंथ देते हो। मेरे फादर की मृत्यु के बाद भी मेरे साथ रहने के लिए तुम्हारा शुक्रिया। वो कहता है मैं तो बस अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ माय लॉर्ड। वो कहता है इसमें संकोच करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने सब कुछ सुना है और मुझे फ्यूचर में भी तुम्हारी मदद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। वो कहता है यस माय लॉर्ड। यान कहता है मैं अभी तुमसे ज़मीन के फ्यूचर के बारे में डिस्कशन करना चाहता हूँ, लेकिन चलो अब लोग इसको कल के लिए बचा कर रखते हैं और फिलहाल तुम बहुत ज़्यादा थक गए होगे इसलिए जाओ और थोड़ा आराम कर लो। वो कहता है ठीक है समझ गया और वहाँ से जाने लगता है और यान उसको जाते हुए देख रहा होता है। और फिर इसके बाद अब उनको एल्ब्रोन गार्ड के क्वार्टर का सीन दिखाया जाता है और इसी क्वार्टर के अंदर गार्ड का कैप्टन रुक, रुका हुआ रहता है। वो अपने ऑफिस में होता है कि तभी दरवाजे पर ठक ठक की आवाज़ आती है और वो कहता है कैप्टन ये मैं हूँ हारमोड। वो कहता है आ जाओ। वो झुकते हुए कहता है मुझे खुशी हुई कि आप सही सलामत वापस आ गए। कैप्टन कहता है मेरी अब्सेंस में तुमने भी काफ़ी हार्डवर्क करा होगा और माय लॉर्ड तो बिल्कुल ही अलग तरह के पर्सन बन गए हैं। वो कहता है यहाँ पर मौजूद हर कोई भी पहले इस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो गया था, जिस तरह से वो बोलते हैं, काम करते हैं और यहाँ तक कि लोगों के साथ जिस तरह से व्यवहार करते हैं उनके बारे में सब कुछ ही बदल गया है। कैप्टन कहता है मुझे डिटेल में वो सब कुछ बताओ जो कुछ भी लॉर्ड के जागने के बाद हुआ था। और फिर इसके बाद हमें यान का सीन दिखाया जाता है जो कि अपने स्पीड से कह रहा होता है बिलोजोर तुम गार्ड्स के कैप्टन के बारे में क्या सोचती हो, वो मुझे उतना बुरा भी नहीं लग रहा था, क्या तुमको यकीन है कि उसने ही पिछले लॉर्ड की हत्या करी थी? और वो कहती है हाउ अनोइंग, चाहे मैं कितनी बार भी बोलूँ लेकिन जो मैंने ऑब्जर्व करा था वो रियलिटी वो तो चेंज नहीं हो जाएगी और मैं और मैं तुमको उसके बारे में ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ। यान कहता है डैम इट, अब ऐसा भी नहीं है यार कि मैं सीधे जाकर उससे पूछ लूँ कि उसने ऐसा क्यों करा था। How frustrating. Spirit कहती है एम्परर के अंडर काम करते हुए मैंने अनगिनत हीरोज और विलन्स देखे हैं, हर पर्सन के हर पर्सन के दो पहलू होते हैं और इम्पोर्टेंट बात यह है कि तुम गार्ड्स के कैप्टन के साथ कैसे निपटना चाहते हो। यान कहता है मुझे क्या करना चाहिए, वो कोई ऐसा पर्सन नहीं है जिसे हम अपने करंट की सिचुएशन में आसानी से बदल सकते हैं और ये भी मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे सैनिक उसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा भरोसा करते हैं और सच पूछो तो ऐसा भी नहीं है कि प्राइवेट लॉर्ड मेरे बाकी के पिता थे, इसलिए मेरे पास उसे बदला लेने का कोई भी कारण ही नहीं है। स्पिरिट कहती है हाँ ये बात तो सच है। यान कहता है हमें जो कुछ भी उपलब्ध है उसका इस्तेमाल करना होगा। और वो कहती है ऑफकोर्स, बस शर्त यही है कि गार्ड का कैप्टन कहीं तुम्हें ना मार दे। तो ये सुनते ही वो थोड़ा हैरान और सीरियस भी हो जाता है। और फिर इसके बाद हमें गार्ड के कैप्टन का सीन दिखाया जाता है वो बंदा उसको सारी बात बताता है। वो कहता है आखिर फाइनेंशियल टैक्सेस को लो करने के लिए कैसे तैयार हो गया। वो कहता है इसके बारे में मेरे को कोई भी आइडिया नहीं है। वो पूछता है क्या लॉर्ड ने उसे शेडो के बारे में भी कुछ नहीं बताया जिसने लेडेक गाँव को बचाया। वो बोलते हैं नहीं कैप्टन, क्या आपने भी इसके बारे में नहीं सुना है? वो कहता है नहीं, एक शब्द तक नहीं। तो ऐसा लगता है कि लॉर्ड हमसे कुछ सीक्रेट्स छुपा रहे हैं, सिर्फ शेडो के बारे में नहीं लेकिन साउथर्न टेरिटरी से जो न्यूज़ आई थी उसके बारे में भी। कैप्टन कहता है लॉर्ड यान तो सचमुच बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा ही बदल गए हैं। वो बंदा भी कहता है उसे देखते हुए मैं भी कई बार चौंक जाता हूँ। और वो यान के बारे में सोच रहा होता है और कह रहा होता है इस मामले में ऐसा नहीं लगता कि वो बदल गया है, बल्कि वो तो एक बिल्कुल ही अलग पर्सन ही बन गया है।